हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे Bihar Board का क्लास एट हिंदी से चैप्टर 15 का सारांश और उसके कुछ प्रश्नों के उत्तर, जिसका शीर्षक है दीनबन्धु निराला। आधुनिक काल के बेहद प्रतिष्ठित कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला पर लिखी गई यह जीवनी एक संवेदनशील साहित्यकार के सरोकार और संघर्षों को प्रकट करती है। निराला के व्यक्तित्व और जीवन के अनेक अनछुए पहलुओं का उद्घाटन करना पाठ का मुख्य उद्देश्य है। बच्चों, इस पाठ की शुरुआत हम यहाँ से करेंगे। आधुनिक हिंदी साहित्य के प्रतिष्ठित कवि श्री सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को दीनबन्धु निराला कहा जाता है। सचमुच में दीनबंधु थे। दीन दुखियों, पीड़ितों के साथ बंधुत्व की भावना रखने वाला, उसका यथोचित सेवा सहायता करने वाला ही दीनबंधु कहला सकता है। महाकवि रहीम ने तो दीनबंधु को दीनबंधु भगवान कहा है। जो रहीम दीन ही लाखे दीनबंधु सम होए। यह पंक्ति जो निराला जी पर सही बैठता है। वे दीनों यानी गरीबों को, पीड़ितों को खोज खोज कर सेवा सहायता किया करते थे। भगवान ने आकर्षक व्यक्तित्व के साथ उदार मन भी निराला जी को प्रदान किया था। स्वयं भोजन करने वक्त यानी करते वक्त भी यदि कोई याचक आ जाता तो अपना भोजन याचक को खिलाकर स्वयं तृप्त हो जाते थे। साहित्य साधना करने के कारण उनका मन तो उदार तो सदैव रहा ही, लेकिन जो कुछ भी आय होता उसे गरीबों में बांटकर दीनबंधु उन्हें आनंद आता था, यानी दीनबंधु को आनंद आता था। वे भले स्वयं पुराना कपड़ा पहने हो, लेकिन निर्वस्त्र दीन को यानी निर्वस्त्र गरीब को देख वे नया वस्त्र ही दे दिया करते थे। गरीबों की सहायता के कारण ही उनके घर में गद्दा आदि आरामदायक वस्तुएं नहीं थे। परमात्मा ने उनकी मनोवृत्ति और प्रवृत्ति समझकर ही कलकत्ता के श्री रामकृष्ण मिशन बेलूर मठ में सेवा के लिए नियुक्त किया था। निराला जी हमेशा करोमी कथन का पूर्णतः पालन किया करते। प्रतिवर्ष बेलूर मठ में परमहंस जी तथा विवेकानंद जी की जयंती के अवसर पर दीनबंधु यानी दरिद्र नारायणों की भोजन कराते वक्त पूर्णतः वे दीनबंधु दिखते थे। वे बड़े लगन और प्रेम से दीनों यानी गरीबों को भोजन कराते और इसे देखकर सभी लोग उन पर मुग्ध हो जाते थे। निराला जी की मातृभाषा हिंदी थी, लेकिन बंगाली भाषा भी मातृभाषा के समान ही बोलते थे।
जिसके कारण बंगाली लोग उन्हें बंगाली समाज का ही आदमी मानते थे। उनके मुख से कवि रविंद्रनाथ जी के गीत सुनकर वे लोग प्रसन्न हो जाते थे। निराला जी के आकर्षक रूप, लंबे तगड़े शरीर, सुंदर स्वस्थ विलक्षण मेधा शक्ति, मनोहर आवाज, दयाई मतलब दयाई स्वभाव, चिंतनशील मस्तिष्क, सुहानी लुभावनी आंखें, सुंदर अनार की तरह दंत पंक्ति, घुंघराले बाल, चोटा मुख विवर, पतली होंठ, चौड़ी छाती इत्यादि सब प्रकार से भगवान ने उनको आकर्षक बना दिया था। लेकिन वे विषय वासना से बिल्कुल दूर रहे। साहित्य साधना के इच्छुक नर नारी प्राय उनके इर्द गिर्द रहा करते थे, लेकिन वे किसी की आंख उठाकर भी नहीं देखते थे। देश की आर्थिक विषमता पर आदि वे कभी बोलते थे तो वे अत्यंत उग्र साम्यवाद जैसा प्रतीत होते थे, जबकि उग्रता रूपी अवगुण उनमें लेश मात्र भी नहीं था। कलकत्ता जैसा शहर जहाँ धन कुबेरों यानी धनवानों की कमी नहीं थी, लेकिन लंगड़े लूले, अंधी कोड़ी और निकम्मे दीनबंधु के प्रति ध्यान देने वाले केवल निराला जी थे, जबकि स्वस्थ व्यक्ति की सहायता करने को वह उन्मुख नहीं थे। लेकिन जब कोई मांग देता, जो चीज मांग देता, निराला जी उसकी याचना पूर्ण करने की कोशिश करते थे। उपलब्ध नहीं होने पर हाथ जोड़कर ही सबको संतुष्ट कर दिया करते थे। भले उनके पास पैसे की कमी हो, लेकिन दीनों के मन को आनंदित करने में ही आनंद प्राप्त करते थे। कभी कभी तो लालची आदमी भी उनके दानशील स्वभाव से आकर्षित होकर लाभ पा लेता था, लेकिन उनके मन को कभी ठेस नहीं पहुंचा। इस प्रकार कहा जा सकता है कि निराला जी अपनी आवश्यकता को भूलकर दूसरों की आवश्यकता पूरा करने में आनंद पाते थे। निराला जी की उदारता से प्रभावित कलकत्ता के रिक्शे वाले हो या तांगे वाले, सभी संग्रह उनको बिठाते थे। रास्ते के गरीब लोग भी उन्हें चलते फिरते आशीष दिया करते थे। धन्य थे निराला जी। साहित्य जगत में उनके जैसा विशिष्ट गुण वाले और आचरण वाले कवि या लेखक नहीं दिखते। जिस व्यक्ति में अन्य लोगों से विशिष्ट गुण ही, वैसे लोगों का स्मरण करना ईश्वर की दी गई वाणी को सार्थक करना है।
बच्चों, अब हम इस चैप्टर से कुछ प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। तो प्रश्न पहला है, निराला जी को दीनबंधु क्यों कहा गया है? इसका आंसर है, निराला जी सदियों दीन दुखियों की सेवा में तत्पर रहा करते थे। गरीबों को स्वजनों की तरह स्नेहपूर्वक मदद करना उनकी प्रकृति की ओर से प्राप्त था। लंगड़े लुल्ले अंधे अपाहिज लोगों को अन्न वस्त्र देकर संतुष्ट कर देना उनका स्वभाव था। लोग उन्हें दीनबंधु कहकर पुकारते थे। जो व्यक्ति दीन दुखियों पीड़ितों के पास जा जाकर मदद करता हो, क्या वो मानो भगवान दीनबंधु के समान दीनबंधु कहलाने का अधिकार नहीं? उपरोक्त अपने विशिष्ट गुणों के कारण ही उन्हें दीनबंधु कहा गया है। सेकंड प्रश्न है, निराला जी संबंधी बातें लोगों को अतरंजित यानी आश्चर्यचकित क्यों जान पड़ती है? तो इसका आंसर है, याचकों के लिए कल्प पत्र यानी कल्पना होना, मित्रों के लिए मुक्त हस्त दोस्त प्रस्त होना, मित्रों और अतिथियों के स्वागत सत्कार में हौसला दिखाने वाला, लंगड़े लूले अंधे दीन जनों को खोज खोज कर मदद देने वाला, निराला जी संबंधित बातें लोगों को अतरंजित यानी आश्चर्यचकित जान पड़ती हैं, क्योंकि उपरोक्त गुणों का होना आसान नहीं। धनी लोग तो बहुत होते हैं, लेकिन निराला जी जिस स्वभाव से मदद यानी गरीबों की करते थे, वो आम लोगों के आश्चर्यचकित करने वाला ही है। थर्ड प्रश्न है, निम्न पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए। तो का है, जो रहीम दिन ही लाखे दीनबंधु सम होए। तो इसका उत्तर है, जो व्यक्ति गरीबों को देखता है, उसको मदद देता है, वो व्यक्ति दीनबंधु भगवान की तरह हो जाता है। खा है, पुण्यशील के पास सब विभूतियां आप ही आप ही आती हैं। तो इसका आंसर है, जो व्यक्ति पुण्यशील होते हैं, जो उदार प्रवृत्ति के लोग होते हैं, उनके पास सब प्रकार की विभूतियां यानी सुख संपदा स्वयं पहुंच जाती हैं। अर्थात पुण्य आत्मा को भगवान पुण्य करने के लिए सब कुछ दे देते हैं। ग है, धन उनके पास अतिथि के समान अल्पावधि तक ही टिकने आता था। इसका आंसर है, निराला जी इतने उदार प्रवृत्ति के थे कि जब जब धन का आय हुआ तब तब दौड़ दौड़ कर खोज खोज कर दिनों की मदद में वे खर्च कर देते। इसलिए आज का आया पैसा आज ही खत्म कर देना। बच्चों, अब हम यहाँ पर व्याकरण से कुछ जानेंगे। जैसे है श्रुति संभिन्नार्थक शब्द। तो श्रुति संभिन्नार्थक शब्द किसे कहते हैं? तो श्रुति संभिन्नार्थक शब्द उच्चारण मात्र या वर्ण के साधारण बदलाव के बावजूद सुनने में समान परंतु भिन्न अर्थ देने वाला शब्द को श्रुति संभिन्नार्थक शब्द कहते हैं। जैसे दीन, इसमें छोटी की मात्रा है तो उसका मतलब होता है दीन।
और दूसरा है दीन, तो इसमें बड़ी की मात्रा है तो इसका मतलब होता है गरीब। निम्नलिखित श्रुति सम भिन्नार्थक शब्दों का युग्मों का अर्थ लिखिए। तो पहला है समान, इसका मतलब होता है बराबर। सेकंड है सम्मान, तो इसका मतलब है प्रतिष्ठा। सेकंड है केवल, तो इसका मतलब एक ही एक होता है। कैवल्य मतलब इसका होता है एकता का भाव। थर्ड है वन, तो इसका मतलब होता है बनना। तो एक सेकंड है वन, तो इसका मतलब है जंगल। फोर है भगवान, तो इसका मतलब होता है ईश्वर। सेकंड है भाग्यवान, तो इसका मतलब होता है भाग्यशाली। फाइव है छात्र, तो इसका मतलब होता है विद्यार्थी। तो एक होता है, सेकंड होता है छत्र, तो इसका मतलब होता है छाता। उसी तरह शिक्षा है अन्य, तो इसका मतलब होता है दूसरा। तो एक होता है अन्न, तो इसका मतलब भोजन का अन्न। सेवन है द्रव्य, तो इसका मतलब होता है धन पैसा। एक सेकंड होता है द्रव्य, इसका मतलब होता है तरल तरल पदार्थ। एट है जगत, तो इसका मतलब होता है संसार। एक होता है, सेकंड होता है जगत, इसका मतलब होता है कुएं के चारों ओर बना चबूतरा। नाइन है अवधि, तो इसका मतलब होता है भाषा। इसी का सेकंड है अवधि, तो इसका मतलब होता है समय। टेन है क्रम, तो इसका मतलब होता है एक के बाद एक। तो सेकंड इसका है क्रम मतलब कार्य। इलेवन है आदि, तो इसका मतलब होता है इत्यादि, मतलब इसमें छोटी की मात्रा आदि में लगी है। उसी तरह सेकंड है इसमें बड़ी की मात्रा लग जाती है तो आदि हो गया, तो इसका मतलब होता है खाने की एक वस्तु। ट्वेल्व है चिंता, इसका मतलब होता है इस पे छोटी की मात्रा पे एक बिंदी लगा है तो ये हो गया चिंता, तो इसका मतलब होता है सोचना। सेकेंड है चिता, इस पे छोटी की मात्रा के ऊपर बिंदी नहीं लगा है तो ये हो गया चिता, तो इसका मतलब होता है मृतक को जलाने के लिए। शमशान में रखे गए लकड़ी के ढेर जिस पर मृतक को जलाया जाता है। बच्चों, अनेकार्थक शब्द कुछ ऐसे शब्द प्रयोग में आते हैं जिनके अनेक अर्थ होते हैं। प्रसंगानुसार इनके अर्थ भिन्न भिन्न होते हैं। जैसे उत्तर है, पहला है मन। मन मतलब मेरा मन करता है कि मन भर चावल खरीद लूँ। सेकंड है हर, तो हर व्यक्ति को कोई हर नहीं सकता है। थर्ड है कर, वो अपने कर से पुस्तक वितरण कर दिया। फोर है अर्थ, तो इसका मतलब होता है आज के अर्थ युग में थोड़ा धन कोई अर्थ नहीं रखता है। फाइव है मंगल, मंगल दिन भी मेरा मंगल ही रहेगा। सिक्स है पास, तो तुम्हारे पास वाली लड़की क्या परीक्षा में पास कर गई। सेवन है काल, वो अल्पकाल में ही काल के गाल में चला गया। एट है पर, चिड़िया के पर कटे गए पर वह जीवित था।
आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें या फिर कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you बच्चों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।